हमारे आदियातमिक अभ्यास हमें समय, सूचना और उर्जा को संभालने में कैसे मदद करते हैं जिसके बारे में आपने अभी बात की ये निश्चित तौर पर आपको उर्जा को मैनेज करने में मदद करते हैं, है न? निश्चित तौर पर करते हैं जानकारी को सही तरीके से संभालने के लिए या पहले से इखटा की गई जानकारी से पैदा हुई आदतों से हार न मानने के लिए पुरानी जानकारी से उर्जा कुछ जरुरी चीजों में से एक है पुरानी आदतें जो बन चुकी है अगर आपको उनसे बाहर आना है तो आपको उर्जा चाहिए अगर आप में पर्यापत उर्जा नहीं होगी तो आप बाहर नहीं आ पाएंगे आप उनहीं आदतों में फसे रह जाएंगे तो अगर आप पर्यापत उर्जा पैदा करते हैं तो जो काम कोई 24 गंटे में करता है, वो शायद आप 6 गंटे में कर लेंगे, या जो आप 24 गंटों में करते हैं, वो शायद कोई 3 दिनों में करेगा, जो कि हमारे लिए सच्चाई भी है, तो समय उर्जा और जानकारी तीनों खास तरीके से मैनेज हो रही हैं, लेकिन खास करक अगर हम समय पर अपनी पकड बनाना चाहते हैं, तो हमें एक साधना की जरूरत होगी, जो अलग प्रकृति की हो. अगर आप समय पर महरत हासल करना चाहते हैं, तो उसके लिए एक बिलकुल अलग तरह की साधना हैं. मौजूदा साधना से कुछ चीज़ें तो होती हैं लेकिन इनका मुख्योद देश, कर्मों की सूचना और उर्जा को सांभालना है अगर कोई समय पर महरत चाहता है तो दूसरे तरीके की जरूरत पड़ेगी अगर हमें उस रास्ते पर चलना हो तो या तो आप में जीवन के कई पहलूओं के बारे में बहुत जादा समझ होनी चाहिए तो ये बहुत ही वैग्यानिक तरीका हो जाएगा और या फिर आपको सुनने के लिए तयार होना होगा अगर आप में दोनों में से कोई भी एक गुण है तो ये संभव है जो पहला तरीका मैंने बताया बहुत जादा समझ वाला वो कम समय में नहीं होगा वो कम समय में हो ही नहीं सकता उसके लिए काफी कुछ चाहिए बहुत कुछ चाहिए लोगों को ये समझने में कई जन्म लग जाते हैं कि ये वाकई में कैसे होता है कि ये समय क्या है मुझे पता है विज्ञान ने कुछ हद तक समय की व्याख्या की है ये अच्छी बात है कि उन्होंने कुछ कदम उठाए हैं लेकिन वे उस परमसत्य के करीब बिलकुल भी नहीं है कि समय क्या है तो मैं कहूंगा कि इस प्रकार की साधना में अभी सिर्फ वे ही लोग जा सकते हैं जो बस बात मानते हूं अगर मैं उन्हें कहूं कि कुए में कूद जाओ तो वे कूद जाएं कुए में नहीं, ट्यूब वेल में हाँ अगर मैं ट्यूब वेल में कूदने को बोलूं तो वे अपना शरीर मोड का ट्यूवल में घुच जाएं तो अगर वे इस तरह के हैं तो हम काल से सम्मंदित साधना कर सकते हैं आपने कीर्ती मुख के बारे में सुना है हर मंदिर पर कीर्ती मुख की मूर्ती होती है जब शिव ने उन्हें कहा ओ, खुद को खालो वो बोला मैं भूखा हूँ तो शिव बोले खुद को खालो तो उन्हेंने खुद को खालिया बस उनका चहरा, मुख और हाथ बचे दे बाकी का हर हिस्सा वो खा गए तो शिव बोले आप एक तीजस्वी चहरे हैं आप सभी भगवानों से उपर हैं तो हर मंदिर में कीर्थि मुख का चहरा होता है जिसमें हाथ मूँ में होते हैं शरीर नहीं होता क्योंकि वो खा गए थे वो अपना ही शरीर खा गए थे क्योंकि शिव ने कहा था कोई रीजन नहीं कोई आइडिया नहीं, लेकिन वो खा गए और सभी देवताओं से उपर चले गए तो कहने का मतलब है कि वो समय, स्थान और हर चीज से परे चले गए भगवान से उपर होने का मतलब वो इन सभी आयامों से उपर चले गए लेकिन भगवान भी इन में से कुछ सचाईयों के आधीन है लेकिन वो उन सभी से उपर है